परिवर्तन कभी पीला दायक नहीं होता, केवल परिवर्तन का विरोध पीला दायक होता है अगर आप अपने हालातों को बदलना चाहते हैं, तो आपको खुद को बदलना होगा लेकिन ये सिर्फ तवी संभव है, जब आपके अंदर बदलने लायक कुछ हो आपको इस चीज़ का ग्यान होना चाहिए कि आप क्या गलत कर रहे हो, तभी आप उसे बदल पाओगे और सिर्फ ग्यान होना ही काफी नहीं होता, हिम्मत और तागत भी होनी चाहिए क्योंकि इनसान को बदलाओ से बहुत ज्यादा तकलीफ होती है लेकिन सबसे ज्यादा दुख की बात तो यही है कि केवल अच्छी आदते अपनाने में और बुरी आदते छोडने में ही इनसान को सबसे ज्यादा परेशानिया होती है बाकी सारे परिवर्तन बड़े आसान होते हैं राय बदलती है, विचार बदल जाते है, दुनिया बदलती है, समय बदल जाता है यहां तक कि इनसान का स्वभाव भी बदल जाता है, लेकिन कभी उसकी बुरी आदते नहीं बदलती है और यही इंसान के असफल होने का उसके दुखी होने का सबसे बड़ा कारण है दोस्तो परिवर्तन स्रश्टी का नियम है आज आप जवान हो कल आप बूड़े हो जाओगे यह प्राकरतिक परिवर्तन है आपके हाथ में नहीं है लेकिन अगर आज आप मूर्ख हो तो आप कल भी मूर्ख ही रहोगे अगर आप अपने आप में परिवर्तन लेकर नहीं आओगे अगर आज आप गरीब हो तो कल भी आप गरीब ही रहोगे अगर आप अपने आपको बदलने की कोशिश नहीं करोगे इसलिए परिवर्तन लाओ रोज सोबे सबसे पहला काम लिष्ट बनाने का करो कि आज तुम्हें क्या क्या काम रात होने से पहले खतम करने है इससे आपका पूरा दिन बहुत अच्छे से यूटिलाईज होगा आपको ध्यान रहेगा कि आज का दिन आपका बिल्कुल बेकार नहीं जाना चाहिए परिवर्तन लाओ कि आज फिजूल की बकवास करने की बजाए अपने मूँ से केवल काम की बात ही निकालोगे इससे समय के साथ लोग आपकी इज़द भी करेंगे और आपकी बात की वैल्यू भी बढ़ेगी परिवर्तन लाओ कि आज आप कुछ अच्छा सीखोगे जो भी देखोगे अच्छा देखोगे जो भी सुनोगे अच्छा सुनोगे जिससे आपको कुछ सीखने को मिलेगा फिजूल की चीज़ों में समय खराब नहीं करोगे परिवर्तन लाओ कि आज आज आप कम से कम एक घंटे कोई अच्छी किताब पढ़ोगे या एक अच्छी ओडियो बुक सुनोगे जिससे आपको जीवन में एक सकारात्मक मोड आए अपी जी अब्दुलकलाम जी ने कहा था कि आप अपना भविष्च नहीं बदल सकते हैं अपनी आदतें जरूर बदल सकते हैं और ये आदतें आपका भविष्च बदल देंगी वीडियो के अंत में बस इतना कहूंगा कि अब आपको मोटिवेशन की नहीं सेल्फ मोटिवेशन की जरूरत है Self Improvement की जरूरत है और यह तबी होगा जब आप अपने मन में ये बाद ठान लोगे कि आपको अपने अंदर एक ऐसा Change लेकर आना है जो आपके बाहर के हालातों को बदल कर रख दे महात्मा गांधी के शब्द थे Be the change you want to see in the world खुद को बदलो हालात सोयम बदल जाएंगे और इसी के साथ मैं लेता हूँ आपसे विदा इस वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो इसको शेयर जरूर कीजेगा मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात का उर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज